अच्छी सेहत के लिए बड़े बुजुर्गों के 36 नियम अपना कीमती समय निकालकर ज़रूर सुनें। नंबर एक, ज़्यादा दाएं तरफ मुंह करके सोने से खाने के कण फेफड़ों में चले जाते हैं, जो निमोनिया का कारण बन सकता है, जिससे फेफड़े खराब हो सकते हैं। खाना फेफड़ों की तरफ इकट्ठा होने से इंसान की जान भी जा सकती है। इसलिए डॉक्टर हमेशा बाएं तरफ सोने की सलाह देते हैं, क्योंकि बाईं तरफ सोने से हमारी पाचन क्रिया मजबूत होती है और खाना अच्छे से हजम हो जाता है। नंबर दो, जो लोग डिप्रेशन का शिकार होते हैं उन्हें सुबह उठकर घूमना चाहिए और ताज़ी खुली हवा में लंबी लंबी सांस लेनी चाहिए। इससे डिप्रेशन कम होगा और दिमाग को ताजगी मिलेगी। नंबर तीन, रोज़ाना सोने से पहले दूध में सौंफ डालकर पी लिया करो, इससे बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। दूध हमेशा खाना खाने के एक घंटे बाद ही पिएं, खासकर बच्चों को दूध ज़रूर पिलाएं। इससे उनकी हड्डियां मजबूत होती हैं और लंबाई बढ़ने में मदद मिलती है। दूध थोड़ा पतला करके ही पिएं, ज़्यादा गाढ़ा दूध नुकसान कर सकता है। नंबर चार, सौंफ का उबला हुआ पानी पीने से रंग साफ और गोरा होता है। नंबर पाँच, कच्चे ताज़ा दूध की कुछ बूंदें ग्लिसरीन में मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं और चेहरे पर निखार आता है। नंबर छः, पाँव के भार बैठकर खाना नहीं खाना चाहिए, इससे बुढ़ापा जल्दी आता है, क्योंकि पाँव के भार बैठने से सीधा असर हमारे दिमाग पर पड़ता है। नंबर सात, अगर आप चेहरे को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहते हैं तो हफ्ते में एक बार करेले का जूस या नीम के पत्तों का अर्क ज़रूर पीना चाहिए। इसका सेवन करने से हमारे चेहरे पर कील मुहासे, फोड़े, फुंसी और दाग धब्बे नहीं होते। नंबर आठ, ब्लड प्रेशर के मरीज को कभी भी डालडा घी का सेवन नहीं करना चाहिए, बल्कि तेल का ही इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर नौ, जब भी दूध को गर्म करो तो उसमें एक इलायची डाल दो, इससे दूध खराब नहीं होता और इलायची वाला दूध स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा होता है। नंबर दस, अगर सिर में जुएं पड़ जाएं तो नीम के पत्तों को पानी में उबालकर उस पानी से सिर धोएं और अखरोट का तेल बालों में लगाएं, इससे जुएं खत्म हो जाती हैं। नंबर ग्यारह, जो इंसान मोटापे का शिकार होता है उन्हें अपनी डाइट में शिमला मिर्च और खीरे का सेवन ज़रूर करना चाहिए और जितना हो सके एक्टिविटी करें, इससे उनका मोटापा कम होगा। नंबर बारह, अगर आपके पेट में तेज़ाब बनने की प्रॉब्लम है तो रोज़ाना सुबह खजूर का सेवन करें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। नंबर तेरह, अगर पेट का दर्द कम नहीं हो रहा हो तो पानी में अजवाइन उबालकर उसमें काला नमक डालकर गुनगुना पानी पी लें, इससे पेट दर्द में काफ़ी हद तक आराम मिल जाता है। नंबर चौदह, अगर आंखों में धुंधलापन नज़र आने लगे तो सुबह उठते ही आंखों में सुरमा ज़रूर लगाएं।
नंबर पंद्रह, ज़्यादा खा लेने की वजह से पेट खराब है तो अदरक का एक छोटा टुकड़ा चबा चबा कर खा लें। नंबर सोलह, अगर आप रात के समय उबले हुए आलू का सेवन करते हैं तो इससे बवासीर की समस्या हो सकती है। नंबर सत्रह, अगर आपको ज़्यादा बैठकर काम करने की आदत है तो बीच-बीच में उठकर थोड़ा सा ज़रूर चलें, इससे आप भविष्य में कई बीमारियों से बच सकते हैं। नंबर अट्ठारह, सुबह उठकर सबसे पहले आंखों की मसाज करने से स्वास्थ्य अच्छा रहता है। नंबर उन्नीस, कभी भी घर के फर्श पर या अपने आसपास ना थूकें, इससे टीबी की बीमारी होने का खतरा रहता है। नंबर बीस, जो इंसान सुबह उठकर खीरे का सेवन करता है वह बहुत कम बीमार पड़ता है। नंबर इक्कीस, बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए नारियल तेल में आंवला पाउडर मिलाकर बालों की जड़ों में मसाज करने से बालों की लंबाई बढ़ने लगती है। नंबर बाईस, अधिक झुककर पढ़ने से या बैठने से फेफड़े, रीढ़ की हड्डी और आंखों की रोशनी पर बुरा असर पड़ता है, इसलिए हमेशा सीधा बैठना चाहिए। नंबर तेईस, अगर आपको स्किन पर एलर्जी, दाद या खाज की दिक्कत है तो नीम की पत्तियों को पानी में उबालकर उस पानी से नहाएं। इसके अलावा नहाने के कुछ देर बाद नारियल के तेल से शरीर पर मालिश करें, इससे आपको काफ़ी फायदा होगा। नंबर चौबीस, कच्चे पपीते का रस भी लगाने से दाद खुजली में आराम मिलता है। नंबर पच्चीस, रात को सोने से पहले चाय कभी नहीं पीनी चाहिए, इससे पेशाब में इन्फेक्शन हो सकता है। नंबर छब्बीस, जीरे को तवे पर भूनकर उसमें शहद मिलाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। पके हुए जामुन का शरबत पीने से भी पेट दर्द में राहत मिलती है। नंबर सत्ताईस, यदि आप कब्ज की समस्या से परेशान हैं तो रात को सोने से पहले आंवले का चूर्ण एक चम्मच दूध के साथ लेने से कब्ज की समस्या में राहत मिलती है। नंबर अट्ठाईस, लौंग का तेल सरसों के तेल में मिलाकर कमर दर्द पर मालिश करने से कमर दर्द में आराम मिलता है। नंबर उनतीस, प्याज के रस में नींबू का रस मिलाकर पीने से सीने की जलन खत्म हो जाती है। नंबर तीस, सरसों के तेल में जायफल को पकाकर कमर दर्द पर मालिश करने से कमर दर्द में आराम मिलता है। नंबर इकतीस, अगर खून खराब है तो लौकी की सब्जी बिना नमक के उबली हुई खाने से खून खराबी दूर होती है।
नंबर बत्तीस, अगर शुगर की समस्या है तो रोज़ाना सुबह के वक्त निहार मुंह ताज़े आंवले का रस एक चम्मच शहद में मिलाकर पीने से शुगर की बीमारी खत्म हो जाती है। नंबर तैंतीस, जोड़ों के दर्द पर सरसों का तेल लगाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। नंबर चौंतीस, अगर सूखी खांसी से परेशान हैं तो एक चम्मच शहद में छह काली मिर्च मिलाकर खाएं, इससे खांसी में आराम मिल जाता है। नंबर पैंतीस, मेथी को गुड़ के साथ पकाकर खाने से गठिया दर्द में आराम मिलता है और कुछ दिन तक इसका लगातार सेवन करने से धीरे-धीरे गठिया दर्द चला जाता है। नंबर छत्तीस, वातावरण में विभिन्न प्रकार के वायरस पनप रहे हैं, जिनसे हमें खुद को बचाना चाहिए। ये जानलेवा साबित हो रहे हैं। हमें अपने आप को और अपने आसपास के लोगों को भी सुरक्षित रहने के उपायों को बताना चाहिए। लोगों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करना चाहिए। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेकर।